स्पी ने महिश्पूर ठाना के पाच पुलिस कर्मियों को निलंबित कर दिया ये बड़ी खबर इस वक्त आ रही है कार में लापरवाही बरतने को लेकर स्पी हर्दीपी जनार्दन ने इन पुलिस कर्मियों को निलंबित क्या है एक साथ पांच पुलिस कर्मियों के निलंबन से पूरे महकमे में हड़कम मच गया है वार्शी कालेंडर 2020 में स्पी के ओर से की गई है सबसे बड़ी कारवाई बताई जा रही है मैश्मूर के ताना प्रबारे सुरिल कुमार रवे ने ये जानकारी दी है कि एस्पी साहथ के ने जो कारवाई की है उसकी पुस्टी भी की है ताना प्रबारे ने पांच पुलिस कर्मियों को उनके कार में लापरवाही बरतने के लिए और सई तरीके से काम नई करने को लेकर ये सजा दी है निलंबित कर दिया गया है उन्हें महिश्पूर ठाना के पाँच पुलिस कर्मियों को निलंबित किया गया और महिश्पूर ठाना प्रभारी ने इस बात की पुष्टी भी किया है तो कार में लापरवाई बरतने को लेकर S.P. हर्दीपी जनारदन ने उन्हें निलंबित किया है कि जब S.P. क्योर से किसी एक ही थाने में इतने सारे पुलिस कर्मियों को एक साथ निलंबित किया गया है तो यह अपने आप में बहुत बड़ा मामला है अपने आप में और कहें कि पुरे वार्षी कर्मियों साल 2021 में साल 2021 में अब तक कि यह सबसे बड़ी करवाई किस S.P. की माने जा रही है हर्दीपी जरादन ने एक बड़ा फैसला लिया है बहुत ही कड़ा फैसला लिया है और उन्हें ने कहा कि यह पुलिस कर्मी पुलिस डिपार्टमिन का नाम खराब कर रहे हैं तो इनके निलंबन करने मुने किसी भी तरह कि कोई गुरेज नहीं है उन्हें किसी बात का दुख नहीं है तो कि इन पांच पुलिस कर्मियों की वयसे डिपार्टमिन का नाम खराब हो रहा था आम लोग जो की उमीद लगा रहते हैं कि उनका काम हो जाएगा तो ऐसे पुलिस कर्मियों की वयसे उनका काम हो नहीं पाता है वो बार बार नियाए के लिए चक्कर लगाते हैं पुलिस के पास पहुंचते हैं लेकिन उन्हें सिर्फ चक्कर लगाना पर नाश्वासन मिलता है या फिर उन्हें कई बार वापस लौट जाना पड़ता है कई बार उसे सिद्धे मूद तक बात नहीं किया जाती है तो ये सब चीज़ें बर्दास नहीं किया जाएगी पुलिस जनता की सेवा के लिए हैं और अगर लाइक और शेयर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकन न्यूस लवन भारत सच है तो दिखेगा